जब भी व्लॉगिंग का नाम आता है तो लोग कहने लगते हैं क्रिंज है, ये है, वो है, यानी कि व्लॉगिंग को ज़्यादा कुछ लोग पसंद नहीं करते, लेकिन कुछ लोग जो है बहुत पसंद करते हैं। इसी बीच में अलग अलग टाइप की यूट्यूबर और व्लॉगर्स आपके सामने आपने देखे होंगे। तो मैं अभी बात करने जा रही हूँ one of my favourite YouTuber Sambhavna Seth के बारे में, जो कि और यूट्यूबर से अलग है और उनकी क्या चीज़ें अलग करती है और क्यों मैं इनको देखना पसंद करती हूँ और शायद आप लोग भी इनको देखना पसंद करते होंगे। तो आज मैं कुछ बातें शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करने वाली हैं। Sambhavna seth की पहले जो इमेज थी, यानी कि बिग बॉस के टाइम में या वैसे भी, ये ना काफ़ी लड़ाकू टाइप लगती थी कि बहुत ज़्यादा लड़ाकू है। तो फर्स्ट तो इन्होंने अपनी जो इमेज है ना काफ़ी ज़्यादा चेंज कर लिया अपनी व्लॉगिंग के ज़रिए, क्योंकि लोग इनको जान पाए हैं, इनको समझ पाए हैं कि भाई वो उनकी बेसिक नेचर नहीं है, वो जैसे एक रैंडमली उनके एक्शन पे reaction आते हैं जब वो ज़्यादा हाइपर हो जाती है, गुस्सा हो जाती है। और ये सिर्फ इसलिए होता है कि वो जो उनको गलत लगता है या जहाँ उन्हें वो गलत दिखती है वो नहीं कुछ लोग सहन कर पाते हैं, कुछ लोग सहन नहीं कर पाते। तो इस टाइप की सिचुएशन में वो थोड़ी हाइपर हो जाती हैं। लेकिन इसके अलावा उनकी व्लॉगिंग में हम ये देख सकते हैं कि वो एक बहुत अच्छी वाइफ है, बहुत अच्छी मदर है और बहुत अच्छी बेटी भी है, बहुत अच्छी बहू है। तो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि वो एक अच्छा मतलब एक अच्छी महिला है, जिसको अच्छी महिला बोला जाएगा ना, कि जिसको हर एक चीज़ में परफेक्ट है वो लेडी, मुझे बहुत ज़्यादा इसलिए वो पसंद आती है। लेकिन उनकी व्लॉगिंग क्यों देखनी चाहिए और क्यों व्लॉगिंग के आप एडिक्टिव हो जाएंगे अगर आप इनकी व्लॉगिंग पे जाते हैं, तो इसलिए ही मैंने थोड़ा टाइटल ऐसा लगाया कि मतलब Sambhavna seth की व्लॉगिंग देखोगे तो है थोड़ा ऐसा हो जाएगा। लेकिन भाई मैं उसका रीज़न बताऊं, मैं आजकल मैं उनकी व्लॉगिंग देख रही हूँ ना, तो आपको उनके फेस पे ना एक टेंशन दिखेगी। रीज़न बहुत सारे हैं। फर्स्ट तो उनके घर में कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है और जब ऐसे काम चलते हैं तो इंसान थोड़ा टेंशन में आ ही जाता है कि कैसे होगा कैसे होगा। दूसरा उनको बीमारी भी है, वो बीमार भी रहती है, तो ये भी एक टेंशन की बात है। एक तरफ उनकी मम्मी बीमार है, ये भी टेंशन की बात है। उनके पापा को रिलेटेड केस चल रहे हैं, वो भी टेंशन की बात है। उनके आईवीएफ वाला टेंशन आप देख लीजिए, बेबी को लेके वो थोड़ी टेंस में टेंशन में है। उसके अलावा जो उनका डॉग है, यानी कि जो कोको है, वो काफ़ी ज़्यादा इस वक्त बीमार है क्योंकि उसकी एज काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, तो वो अब बीमार रहने लगा है। तो इस सिचुएशन में भी वो बंदी मतलब जब आती है अपनी व्लॉगिंग पे आती है तो मुस्कुराती है, हंसती है। आप उनके फेस पे देख सकते होंगे वो टेंशन, वो दर्द जो वो बयान नहीं कर पा रही है या फिर ये कहे कि छुपा रही है जस्ट किसी लिए, क्योंकि जो लोग उनको देखते हैं वो इसलिए देखना पसंद करते हैं कि भाई हैप्पी व्लॉगिंग है, आपको बहुत अच्छा देखने के लिए मिलेगा, आपका अच्छा टाइम पास होगा, लोग खुश होंगे।
एंटरटेनमेंट होगा, तो उस चीज़ में वो अपने जो दर्द है उसको छुपा के, रोना धोना छुपा के और एक रियल व्लॉगिंग कर रही है। तो मेरे ख्याल से ऐसे व्लॉगर होते हैं जो रियल व्लॉगर होते हैं, जो कि अपनी पर्सनल जो प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से दूसरों को टेंशन में ना डालें, दूसरों को डिप्रेस ना करें। क्योंकि आप समझ सकते हैं कि Sambhavna seth से इतने लोग अटैच्ड हैं, इतने लोग उनको जानते हैं, साथ में कोको से भी उनके डॉग्स जो हैं उनसे भी काफ़ी लोग अटैच्ड हैं। अगर वो कोको को लेके हाय ये हो गया वो हो गया रोना रोने लगेगी ना, तो जो लोग कोको को पसंद करते हैं, जो लोग संभावना को पसंद करते हैं, वो बहुत ज़्यादा इससे टेंशन में आ जाएंगे। क्योंकि जिस वक्त मैंने वो वीडियो देखी थी कोको इज़ क्रिटिकल, तो मैंने मतलब मेरे दिल में मतलब बहुत ज़्यादा बुरा फील हो रहा था और कोको की हालत देख के बहुत ही ऐसा अंदर से ना मन उमड़ उमड़ के आ रहा था रोने के लिए। बट उस वक्त में संभावना जिस तरह स्ट्रॉन्ग होके खड़ी हुई थी, भाई इतने साल से उनके साथ में है वो खड़ी हुई थी, तो उस सिचुएशन को देख के संभाल रहे हैं। अगर वो वहाँ पर रोने लग जाती तो पता ही नहीं कितने लोग इस चीज़ को, सिचुएशन को देख के वहाँ पर रोने लग जाते। तो इसको कहते हैं एक रियल व्लॉगर, एक जो सही अच्छा इंसान है जो दूसरों को दुखी नहीं करना चाहता। तो इस चीज़ को देख के जो अब उनकी कंडीशन चल रही है ना कि फेस पे टेंशन, दिल में टेंशन, लेकिन लोगों के सामने हंसना मुस्कुराना, तो मतलब मैं तो यही कहूँगी कि जो लोग इनके लिए ये बोलते हैं ना कि अब भी हेट कमेंट्स करते हैं, कुछ बोलते हैं, तो भाई संभल जाओ। वो सच में एक बहुत अच्छी व्लॉगर है, एक सच में अच्छी इंसान है। पर्सनली आप किसी को जाके मिलते नहीं हो, किसी को जानते नहीं हो, तो उसके लिए एक राय बना लेना गलत है, जैसे हमने पहले इनके लिए बना ली थी और अब वो चेंज हो गई है। तो मैं तो यही कहूँगी कि ऑल the best संभावना, और सभी समझते हैं आपकी सिचुएशन क्या है, और होप कोको अच्छी तरीके से रिकवरी कर ले। कोको की एज काफ़ी ज़्यादा हो रही है, जिस वजह से वो ज़्यादा टेंशन में है, तो होप जल्दी से सब कुछ ठीक हो जाए और संभावना कि यहाँ पे जल्दी से बहुत सारी खुशियाँ आए, जल्दी से वो मम्मी बन जाए। तो हम तो करते हैं वीडियो को यहीं पे एंड, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.